जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः, गुरुः साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनी वंदनी प्रातः स्मरणीय परम पूजनीय गुरुदेव के चरणों में बारंबार वंदन कर आरंभ करते हैं। ये जो वास्तुशास्त्र है उसका जो अपना बेसिक कोर्स है उसका छठवां पाठ, इस पाठ्यक्रम का आधार क्या है, बेस क्या है, उसको देखेंगे। जो अपनी पुस्तक है पत्राचार्य पाठ्यक्रम, उसके लिए उसके आधार पर ये सब लेक्चर्स बनाए गए हैं। थोड़ा संक्षेप में रखा है इन लेक्चर्स में, और ये vastu का बेसिक्स है यानी फंडामेंटल्स है। तो इसमें अपन ये सब देखने का प्रयास करेंगे कि इस पाठ्यक्रम का आधार क्या है। अपने यहाँ कहा है शास्त्र में, भगवद गीता के चौथे अध्याय के थर्टी नाइन्थ श्लोक में, श्रद्धावानम लभते ज्ञानम तत्परः जितेंद्रियः ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम अचिरेण अधिगच्छति। कि जो श्रद्धावान है, जितेंद्रिय है, जिनकी सेंस ऑर्गन्स उनके कंट्रोल में है, सेंसेस कंट्रोल में है, शास्त्र के प्रति श्रद्धा है, गुरु के प्रति श्रद्धा है, तो ऐसे व्यक्ति जो हैं, ऐसे साधक जो हैं, वो ज्ञान को उपलब्ध हो जाते हैं और तत्काल ही उनको शांति प्राप्त होती है। तो अपने यहाँ पाठ्यक्रम में अपन ने आधार क्या बताया कि जितने समय इस पाठ्यक्रम का अध्ययन करना है, स्टडी करना है, उसमें क्या करना है कि सूर्योदय से पहले उठना है। सूर्य उठ जाए, सूर्य उग जाए, सूर्य क्षितिज पे आ जाए, उसके पहले उठना है। प्रैक्टिकली फिजिबल हो तो स्नान आदि करके सूर्य नमस्कार करें। और जो भगवत गीता है तो उसके अध्याय दो या अध्याय तीन, उसका एक श्लोक प्रतिदिन अपने शब्दों में लिखे। अपने पहले श्लोक को पढ़े, हिंदी को पढ़े, उसको इंटरप्रेट करे अपने अंदर, और जैसा समझ में आया वैसा अर्थ अपने शब्दों में लिखना है। और जब एक अध्याय पूरा हो जाए, दूसरा या तीसरा, तो जो श्लोक सबसे सरल लगे वो एक या आधा या आधे से आधा, उसको अपने जीवन में उतारना है, उतारने का प्रयास करना है। तो ये इसका बेस बनेगा, इसका आधार बनेगा। किसका? ये कोर्स को स्टडी करने का। क्योंकि अशांत चित्त में, मलिन चित्त में ज्ञान नहीं हो सकता। ज्ञान जब भी होगा तो वो शांत चित्त में होगा, स्थिर चित्त में होगा। तो चित्त शांत कैसे हो, स्थिर कैसे हो, निर्मल कैसे हो, तो उसके लिए निष्काम कर्म करना है, कामना से रहित कर्म करना है, थोड़ा भजन कीर्तन ध्यान मेडिटेशन वो करना है, और थोड़ा सा स्पिरिचुअल साइंस जैसे भगवत गीता है उसकी स्टडी करना है। क्योंकि चित्त में तीन प्रकार की वो होते हैं ज्ञान प्राप्ति में बाधक। उसको कहा मल, मल यानी चित्त की गंदगी, विक्षेप यानी चित्त का इधर उधर भटकना, और आवरण यानी ज्ञान न होना। मल विक्षेप आवरण, ये तीन बताए। तो चित्त की जो गंदगी है, मलिनता है, वो निष्काम कर्म से दूर होगी। चित्त का जो भटकाव है वो भजन से, कीर्तन से, ध्यान से वो भटकाव दूर होके चित्त एकाग्र होगा। उसके अपने वीडियो बने हुए हैं ध्यान के, वो जो VTTC प्लेलिस्ट में है उसका सेकंड नंबर का जो लेक्चर है वो मेडिटेशन का है। कुछ समझ में ना आए, लेक्चर ना मिले तो श्वास को गिनना है। आराम से बैठ गए, एक सांस ली और छोड़ी, दूसरी सांस ली और छोड़ी। ये श्वास गिनना है, कम से कम बीस तक गिनो, बीस तक गिनो, जैसी चल रही है वैसी गिनो ना। अरे गिनती लगाओ, शुरू तो करो। दस बीस सांस आए तो बढ़ाते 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 लगभग डेढ़ सौ सांस तक गिनो, सौ सौ डेढ़ सौ तक गिनो। उसके बाद थोड़ी देर और बैठे रहो गिनना बंद करके, तो वही ध्यान हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, चित्त जो है वो एकाग्र हो जाएगा, और एकाग्र चित्त जो है वो बहुत सारे रहस्यों को प्रकट करने में सक्षम होगा। फिर उत्तिष्ठ प्राप्त जागृत प्राप्य वरानिबोधित, कि उठो जागो और जो श्रेष्ठ है उसको प्राप्त कर लो। इस प्रकार के वाक्य अपने को उपनिषद देते हैं, बताते हैं। और क्या कहते हैं भगवत गीता में दूसरे अध्याय का इकतालीसवां श्लोक कहता है, कहते हैं व्यवसायत्मिका बुद्धिरेकः कुरु नंदन बहुशाखा हयंताश्च बुद्धयो अव्यवसायी नाम, वो जो डॉट लगा है वहाँ आधा अ आता है, वो अभी स्क्रिप्ट में नहीं मिला तो नहीं लिखा अपन ने। यहाँ जो है इस जगह पर अ शब्द है, आधा अ है। क्या कहा कि देखो जो व्यवसायी बुद्धि है वो एक ही होती है, और जो अव्यवसायी बुद्धि है, जो फोकस्ड नहीं है, वो कैसी है, उसकी बहुत सारी शाखाएं होती हैं और बहुत सारे भेद होते हैं। तो इस प्रकार की बुद्धि जो अव्यवसायी है वो शुभ नहीं है अपने कार्य के लिए। इसके लिए क्या करें तो ध्यान करें। दो छोटे छोटे से हिंट और देख के फिर अपनी बात अभी आज की पूरी करेंगे। आधार यही है अपने पाठ्यक्रम का। क्या आधार है? क्रिया सिद्धि सत्वे भवती महिताम न उपकरणे। क्रिया सिद्धि, क्रिया सिद्धि यानी भवती, सत्य से होती है, महिताम बड़े कार्यों की। तो बड़े कार्यों में सफलता सत्य से ही होती है। ही शब्द हमने जोड़ दिया, न उपकरण, ट्रिक से नहीं, शॉर्टकट से नहीं। तो ये ध्यान में रखना है कि जब भी अपन, जैसे अपना vastu का कार्य है तो vastu में एक्सपर्ट बनना है, निपुण बनना है, अच्छे वास्तुशास्त्री बनना है, तो सत्य से ही उसको अपन लॉन्ग टर्म में कर, कर पाएंगे, शॉर्टकट से काम नहीं चलेगा। और क्या कहा, जो इच्छा करी हो मन माही, प्रभु प्रताप कछु दुर्लभ नाही। कि इच्छा कहाँ से करना, वो मन माही, वो डीप रूटेड जो माइंड है उसकी बॉटम में जाके, उसके बेस में जाके, जहाँ से सारे थॉट जनरेट होते हैं, जहाँ से सारे विचार उठते हैं, वहाँ जाके क्या करना, संकल्प मात्र सिद्ध्यति, वहाँ जाके संकल्प करना, तो क्या होगा, केवल संकल्प मात्र से ही सिद्धि हो जाएगी। ये पाश्चात्य सिद्धांत है कि बहुत कार्य करेंगे तो बहुत सफलता मिलेगी। अपने यहाँ का क्या सिद्धांत है, क्या सिद्धांत है? संकल्प मात्रेण सिद्ध्यति, कि केवल संकल्प मात्र से भी सिद्धि संभव है या होती है। तो संकल्प कहाँ से करना, उसकी हिंट दे रहे हैं। जो इच्छा करियो मन माही, कि मन की जो गहराई है वहां जाके संकल्प करना, तो फिर क्या होगा, प्रभु प्रताप कछु दुर्लभ नहीं, कि फिर जो प्रभु है, ईश्वर है, सर्वशक्तिमान है, उसके प्रताप से कुछ भी जगत में दुर्लभ नहीं है। क्योंकि वहां वो थॉट का जहां से सोर्स है, वहां से जब थॉट को जनरेट करते हैं तो उसकी सामर्थ्य कैसी होती है, वो अनंत होती है, बहुत ज़्यादा होती है। अभी तो ऊपरी ऊपरी लेवल से अपन थॉट को जनरेट करते हैं तो वो कुछ उसमें बल नहीं होता है, सामर्थ्य नहीं होती है, ताकत नहीं होती है। जब वही थॉट वो डीप रूटेड एकदम अंदर जाके जब संकल्प करते हैं मन माही, तो क्या होता है, उसमें असीम सामर्थ्य होती है। तो ये सब अपने पाठ्यक्रम का आधार है।
जो अध्यात्म विद्या है, जो स्पिरिचुअल साइंस है, वो अपने पाठ्यक्रम का आधार है। तो आज की इकाई में, आज के पाठ में अपन ने क्या देखा? पहले ये देखा श्रद्धावानम लभते ज्ञानम, कि श्रद्धा रखना है शास्त्र के प्रति, गुरु के प्रति। फिर क्या देखा? सूर्योदय से पहले उठो, सूर्य नमस्कार करो, भगवत गीता के अध्याय का दूसरे या तीसरे का एक श्लोक अपने शब्दों में लिखो। और फिर क्या समझा? फिर कुछ श्लोक देखे कि जो व्यवसायी बुद्धि है वो कैसी होती है, वो पॉइंटेड होती है। और बड़े कार्यों में सफलता सत्य से होती है, शॉर्टकट से नहीं होती। और जो इच्छा करियो मन माही, प्रभु प्रताप कछु दुर्लभ नहीं। तो चित्त को शांत रखें, एकाग्र रखें, फोकस्ड रखें, तो कार्य में सफलता मिलेगी। इसी प्रकार से अपने को स्टडी करना है। तो अभी इतने ही कह के वाणी को विराम देते हैं। आगामी पाठ में विषय को और आगे बढ़ाएंगे और अगली इकाई को देखने का प्रयास करेंगे। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।